हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ मस्त होंगे, सुपर्ब होंगे, अपने अपने ड्रीम्स, अपने एस्पिरेशंस के लिए गजब का एफर्ट दे रहे होंगे। आप में से वो सभी लोग जो इंटरव्यू में जाने वाले होंगे, चाहे GATE के थ्रू आईआईटी के इंटरव्यू के लिए जाने वाले होंगे, या कॉलेज कैंपस, या फिर अभी एमबीए के इंटरव्यूज होने वाले हैं, जिस भी इंटरव्यू में आप जाएंगे, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हॉबी या हैबिट या पैशन होता है रीडिंग बुक्स। आपने देखा होगा तो मैंने आप लोगों के लिए best books to read जो मैंने पढ़ी है, जो मैंने किताबें पढ़ी जो मुझे बहुत अच्छी लगी और जो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप बताएंगे इंटरव्यू में कि these are the books I read, तो पर्सनल लेवल में मैं मानता हूँ कि बहुत ही अच्छी किताब है। इसके पहले भी मैंने the best books you should read before an interview वो मैंने बनाया था, आप दोनों के दोनों वीडियोस देख सकते हैं। ये एक और देखिएगा। देखिए, आपके साथ मैंने कई बार शेयर किया कि मुझे स्टोइसिज्म पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, चाहे वो मार्कस ऑरेलियस हो, एपिक्टीटस हो, सेनेका हो, इनकी टीचिंग्स पढ़ना मुझे बहुत पसंद है। इसके अलावा विक्टर फ्रैंकल साहब की किताब, विक्टर फ्रैंकल साहब की किताब शेयर करता हूँ आज आपको। उस किताब में जो चीज़ बेसिकली कही गई है वो ये है कि कभी ना कभी मैं और आप हम हमेशा ये सोचते हैं <coughs> कि what is the meaning of life, life का एक्चुअली मतलब क्या है। जब हम लोग हमको बोलते हैं कि नहीं लाइफ का एक बिगर मीनिंग होना चाहिए, बिगर पर्सपेक्टिव होना चाहिए, इसका मतलब क्या होता है? एक डीपर मीनिंग होना चाहिए, तो डीपर मीनिंग कैसे पता चलता है? सिरी से पूछूं क्या, Siri what is the meaning of life, क्या सिरी के पास जवाब होगा? क्या सिर्फ पैसे कमाना, सिर्फ मटेरियलिज्म ही लाइफ का मीनिंग होना चाहिए, या दोस्तों के साथ घूमना फिरना, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट है, टाइम को एंजॉय करना, दुनिया को देखना। एक ऑनिज्म एक फिलॉसफी होती है। ऑनिज्म का मतलब होता है हम दुनिया में जहाँ भी जितना भी घूम सकते हैं, जो जो चीज़ें हम देख सकते हैं, उसके अलावा भी दुनिया का कोई ना कोई हिस्सा रह जाएगा विच विल रिमेन अनटच्ड। तो वो फीलिंग ऑफ लेफ्ट कहलाते हैं ऑनिज्म। तो खैर, अगर क्या ये दोस्तों के साथ घूमना फिरना, अकेले दुनिया को एक्सप्लोर करना, क्या ये लाइफ है? कभी कभी हम इस तरह से सोचते हैं, और स्पेशली ऐसा सोचते हैं जब बारिश वारिश हो रही है, मस्त से चाय कॉफ़ी पी रहे हैं हम लोग, खिड़की से बाहर देख रहे हैं, क्या ब्यूटीफुल डे है। कहने का मतलब आज के इस दुनिया में जहाँ पे जब इतना नॉइज़ होता है, चारों तरफ इतना क्योस है ना, amidst of all this chaos we need to find our cosmos. जब थोड़ा सा भी टाइम मिलता है, जब अपने आप के साथ समय बिताते हैं, तब इस तरह की चीज़ों के बारे में सोचते हैं। आज से कई साल पहले की बात है, इस दुनिया में वन ऑफ द जो बहुत ही बड़े इवेंट्स और शायद बहुत ही हीनियस इवेंट्स में जो कोई घटना हुई थी वो थी second world war. Second world war के ख़त्म होने के पहले सेकंड वर्ल्ड वॉर में एक तरफ थी धुरी शक्तियाँ, मतलब एक्सिस फोर्स, जिसमें आता है जापान, इटली और जर्मनी, और एक और तरफ तकरीबन पूरी दुनिया समझ लीजिए, यूएसए, यूएसएसआर, इसके उस टाइम पे रशिया टूटा नहीं था, यूएसएसआर टूटा नहीं था, रशिया बना नहीं था। तो यूएसए ले लीजिए, यूएसएसआर ले लीजिए, यूके, फ्रांस, ये सब लोग थे जिनको बोला गया था अलाइड फोर्सेस। तो जर्मनी ने, नाजी जर्मनी, एडोल्फ हिटलर की जर्मनी, उनका मानना यह था, आपको याद होगा तो ये वो दौर था जब दुनिया में फासिस्टवादी विचारधारा, वो फासिस्टवादी विचारधारा मतलब फैसिज्म, कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी, एक पर्टिकुलर तरह के ही लोग, क्या जरूरत है डेमोक्रेसी की, एक पर्टिकुलर तरह के लोग ही देश को चलाने के लिए सक्षम है। एक्सट्रीम नेशनलिज्म के बारे में जब बात होती थी और जब ये माना जाता था वो लोग जो माइनॉरिटी में है वो लोग इम्प्योर ब्लड है, ये मेरे स्टेटमेंट नहीं, ये एडोल्फ हिटलर के स्टेटमेंट है। जब बोलते थे कि जो जूइश लोग हैं, यहूदी जो है, they are impure blood, they are not true Aryan race, तो ख़त्म कर देना चाहिए उनको। और इस तरह से एडोल्फ हिटलर ने बहुत सारे कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स बनाए थे और कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में जहाँ पे इंसानों की हालत जानवरों से भी बदतर। अगर इस किताब में बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं नहीं बता पाऊंगा, काफ़ी पेनफुल है। तो ये इस तरह का एक नाजी कॉन्सेंट्रेशन कैंप है जहाँ पे आप देखेंगे तो ये इंसान है, सोचिए आज के टाइम पे हम ह्यूमन राइट्स और इस सब के बारे में बात करते हैं, कोई ह्यूमन राइट्स जैसे कोई चीज़ ही नहीं है। इस नाजी कॉन्सेंट्रेशन कैंप की जब फोटोग्राफ्स देखेंगे, मैंने सारी फोटोग्राफ्स नहीं रखी, बहुत ही पेनफुल था। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था जब, जब जर्मनी तो हार गया था, बेनिटो मुसोलिनी को जब इटली के जो <clears throat> कम्युनिस्ट पार्टी, जो इटली कम्युनिस्ट पार्टिसंस थे, उन्होंने बीच चौराहे पे लटका दिया, मार डाला था। इस हालत को, इसको देख के जब एडोल्फ हिटलर ने अपने बंकर पे खुद को और अपने सेना नायक को गोली मार ली थी, आत्महत्या कर ली थी, मार डाले थे, जो भी था मतलब मर गए थे। इसके बाद बचे थे हिदेकी तोजो जापान के, और उसके बाद उन एटॉम बम गिरा हिरोशिमा और नागासाकी पे सिक्स अगस्त 1945, नाइन्थ अगस्त 1945 और फोर्टीन अगस्त 1945 को जापान ने नतमस्तक कर दिया कि भाई हम मानते हैं कि हम लोग वार हार चुके हैं। इसके पहले दो साल उन्नीस सौ तिरालीस से लेकर 1945 एक डॉक्टर थे जिनका नाम था डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल। इन साहब जैसे लोग और इनके से बहुत सारे लोगों को बुलाया गया और एक लाइन में खड़े किया गया, और कुछ लोगों को बोला गया लेफ्ट चले जाओ, कुछ लोगों को बोला गया राइट चले जाओ। विक्टर फ्रैंकल ने पूछा अपने आगे वाले इंसान से कि ये जो लेफ्ट जाने बोल रहे हैं इनको कर क्या रहे हैं? उन्होंने कहा these guys are not good enough to work and that is why इनको ब्लास्ट फर्नेस में ये लोग जिंदा डाल देंगे। आप सोच के देखिए आज के इस दौर में जहाँ पे हम ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करते हैं, ये सोच के सुन के भी आपकी रूह कांप गई होगी। और जिन लोगों को बचाया गया था, जिन लोगों को जिंदा रखा गया था, उन लोगों के साथ जानवरों से ही बदतर सुलूक किया गया। बहुत सारी चीज़ें इस किताब में लिखी जो मैं नहीं बता पाऊंगा, मैं बताने में कंफर्टेबल फील नहीं होगा। इनको पूरे शरीर को सब शेव कर दिया गया था, कपड़े लत्ते उतरवा दिए गए थे, फटे पुराने कपड़े लोग पहनते थे, फटे पुराने जूते होते थे, जानवरों की तरह इनसे काम कराया जाता था नाजी कॉन्सेंट्रेशन कैंप में। इसी कॉन्सेंट्रेशन कैंप में एक साहब थे जिनका नाम था विक्टर फ्रैंकल, जिन्होंने बाद में किताब लिखी मेंस सर्च फॉर मीनिंग। इस तरह के कॉन्सेंट्रेशन कैंप थे। कॉन्सेंट ये रहे विक्टर फ्रैंकल साहब, और इनकी किताब ये रहे मेंस सर्च। मैंने अपनी लाइफ में काफ़ी सारी किताब, मतलब बहुत सारी नहीं, लेकिन ठीक ठाक नंबर ऑफ किताबें पढ़ी है। मेरे हिसाब से ये टॉप मेरे तीन किताबों में होगी। मुझे किताब इतनी पसंद है, मैंने इतने बार पढ़ा इस किताब को।
जब हमारे साथ कभी कुछ खराब होता है, कभी कुछ गलत होता है या आसपास, तो हमको लगता है कि भगवान मैं डिजर्व नहीं करता, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरे साथ। आप सोच के देखिए, एक प्रैक्टिशनर, एक डॉक्टर है, इनको उठा के इस कॉन्सेंट्रेशन कैंप में डाल दिया जाता है और इनके साथ इस तरह से सुलूक होता है। आपका तो ह्यूमैनिटी के ऊपर से, लोगों के ऊपर से, सोसाइटी के ऊपर से भरोसा उठ जाएगा। अगर आप यहाँ से वापस भी आ जाओ, मैं भी वापस आ जाऊँ, तो भयंकर ग्रज होगा हमें कि यार ऐसा मेरे साथ कैसा कर सकते भगवान आप। जब इस कॉन्सेंट्रेशन कैंप में ये थे, जहाँ पे ज़िंदगी जीना इतना डिफिकल्ट था, जहाँ पे ये कहा जाता है कि जहाँ पे ये कहा जाता है कि लाइफ जीना इतना डिफिकल्ट था कि लोगों के अंदर जीने की चाह ख़त्म हो जाती थी। तब यहाँ पे रहते हुए इन्होंने लिखा मेन सर्च फॉर मीनिंग, और इन्होंने कहा कि इंसान का मकसद सिर्फ पासिंग ऑफ टाइम नहीं होना चाहिए। There should be a bigger meaning to life. There should be a deeper meaning to life. The meaning of life is, is to give life meaning. जिंदगी का मकसद जिंदगी को मीनिंग देना होना चाहिए। ये विक्टर फ्रैंकल साहब का स्टेटमेंट है। आपको लगेगा कि सर ये मैं समझा नहीं। इसी चीज़ को जिम रॉन साहब ने कहा, हैप्पीनेस के लिए, सक्सेस के लिए, जिस भी चीज़ के लिए। जिम रॉन साहब ने कहा, success is not what you pursue, success is what you attract by becoming an attractive person. इसी तरह से विक्टर फ्रैंकल साहब ने कहा, happiness can not be pursued, it must ensue. Happiness वो चीज़ नहीं है जिसको आप चेज करते हैं, हैप्पीनेस वो चीज़ है विच यू एंस्यू। इस किताब में जिसका नाम है मेन सर्च फॉर मीनिंग, सर इस किताब में इन्होंने बताया क्या? इस किताब में इन्होंने बताया कि इस दुनिया में जो किताब, जिस तरह किताब है रायन हॉलिडे, ये काफ़ी स्टोइसिज्म की फिलोसफी जो है वो स्टोइसिज्म की किताब, जो फिलोसफी है वो स्टोइसिज्म की फिलोसफी है, जो आज की तारीख में रायन हॉलिडे जिन्होंने दस से ज़्यादा किताबें लिखी हैं, बहुत सारी किताबें, obstacle is the way, ego is the enemy, बहुत सारी किताबें उन्होंने लिखा है, तो आप उनकी कोई भी किताब उठा सकते हैं। इस किताब में एक लाइन लिखी है यार जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, और वो है the existential vacuum manifest itself mainly in the state of boredom. The existential vacuum manifest mainly itself mainly in the state of boredom. Especially boredom के दौरान द एग्जिस्टेंशियल वैक्यूम, मैं आपको इसका मतलब बताता हूँ एग्जिस्टेंशियल वैक्यूम क्या चीज़ है। इस कहानी पे पहले आता हूँ। तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एग्जिस्टेंशियल वैक्यूम इन साहब ने लिखा इस किताब में। इस कॉन्सेंट्रेशन कैंप में जो लोग थे उनकी हालत बहुत बुरी यार, और लोगों के अंदर जीने की चाह ख़त्म हो जाती थी। जब लोगों के अंदर जीने की चाह ख़त्म हो जाती थी तो इन्होंने इसे कहा था give up it's, give up it's, मतलब लोग जीना नहीं चाहते थे। आप सोच के देखिए, this is called the ultimate low of life.
उस जगह पे विक्टर फ्रैंकल साहब ने अपने जीवन के दो साल बिताए। उस जगह पे जहाँ पे लोग ज़मीन पे सो रहे हैं, फटे पुराने कपड़े पहन रहे हैं, कुछ खाने को मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, जिनकी तबीयत खराब उनको आधी दवाई दी जाती थी तो दवाई भी तब देते थे जब पता हो कि इंसान बच सकता है, नहीं बच सकता तो छोड़ो, दवाई मत दो। जहाँ पे इस तरह की फिलोसॉफी, जहाँ पे इस तरह की सोच है। जो इनके कहने का मतलब था एग्जिस्टेंशियल वैक्यूम में, वो ये था कि अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव हमारे जीवन का जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए to draw purpose in life. ज़िंदगी का कोई ना कोई मकसद होना बहुत ज़रूरी है। Those who have a why to live can bear with almost any kind of how. ये चीज़ आपने देखा होगा तो जिम रॉन साहब की फिलॉसफी में भी, क्योंकि मैं जिम रॉन साहब को बहुत ज़्यादा फॉलो करता हूँ इसलिए आपको बताता हूँ, ये चीज़ आपको जिम रॉन साहब की फिलॉसफी मिलेगी। वो लोग जिनका वाई क्लियर होता है, how takes care of itself. Jim Rohn साहब ने इसी चीज़ को कहा है, fuzzy future has no pull power when the why it's clear, the how and what what takes care of itself. Those who have a why to live can bear almost any how. What is your why? Simon Sinek की भी किताब पढ़ सकते हैं, स्टार्ट विथ वाई, जरूर पढ़ के देखिएगा। When the promise is clear, the price gets easy. When the vision is clear, the price is easy to pay. ये जिम रॉन साहब का स्टेटमेंट। जिम रॉन साहब, ये तो खैर विक्टर फ्रैंकल साहब हो गए। जिम रॉन साहब वन ऑफ मेरे फेवरेट ऑथर्स में से एक है। जो मैं आपको बताना चाहता था वो ये है कि इस किताब में जो उन्होंने बताया कि किस बदतर स्थिति से विक्टर फ्रैंकल साहब यहाँ पे गुजरे और उन्होंने बताया कि वो कैसे इस सिचुएशन से लड़के बाहर निकले। लाइफ का मतलब सिर्फ पासिंग ऑफ टाइम नहीं होना चाहिए, there should be a deeper meaning of life. और वो डीपर मीनिंग ऑफ लाइफ को ढूँढने के लिए उन्होंने तीन चीज़ों से कनेक्ट किया इस किताब में। मिस्टर विक्टर फ्रैंकल साहब ने कहा कि जब मैं इस दौर से, जब मैं इस दो साल तक इस नर्क से गुजर रहा था, तब मुझे ये समझ में आया कि हम सब अलग-अलग इंडिविजुअल्स हो सकते हैं, हम सब अलग-अलग इंसान हो सकते हैं, बट कहीं ना कहीं हम अपने ज़िंदगी का मकसद तीन में से किसी एक चीज़ से ड्रॉ करते हैं। हो सकता है तीनों में से भी करें। और आपके साथ चाहे जो कुछ भी हो जाए, दुनिया में लोग आपका साथ जो चाहे ले लें, लेकिन आपका एटीट्यूड, मतलब आपका बिलीफ, आपका परसेप्शन आपसे नहीं ले सकते। परसेप्शन, आपका ज़िंदगी को जीने का एटीट्यूड, कुछ इसी तरह की बातें आपको मिलेंगी रूबिन कार्टर साहब के। रूबिन कार्टर साहब जो कि एक ब्लैक अमेरिकन थे, जो कि बॉक्सर बनना चाहते थे, और बाद में उनको ट्रिपल मर्डर के आरोप में फांसी की, आजीवन कारावास, तकरीबन दो साल की जेल हुई थी, और बीस साल तक जेल में रहते उन्होंने हिस्ट्री किताब पढ़ी। हिस्ट्री के अलावा उन्होंने फिलॉसफी किताबें पढ़ी और उसके अलावा लॉ किताबें पढ़ी। बीस साल के बाद अपने को जेल से बाइज्जत बरी किया, और बाइज्जत बरी करने के बाद उन्होंने यही स्टेटमेंट कहा था कि लोग हो सकता है आपसे आपका सब कुछ छीन लें, लेकिन लोग वो नहीं छीन सकते जो आपका बिलीफ है, लोग वो नहीं छीन सकते जो आपका परसेप्शन है।
और इसलिए विक्टर फ्रैंकल साहब ने कहा, लाइफ में the most important thing is we have to search for meaning to life. Like what? तो इसमें विक्टर फ्रैंकल साहब ने बताया, जब मैं इस नर्क से गुजर रहा था और दो साल तक जब मैं यहाँ पे था, तब मुझे ये समझ में आया कि आप, मैं, हम सब, हम सब का वाई इंपॉर्टेंट है, हम सब की ज़िंदगी का वो मीनिंग इंपॉर्टेंट है। और ये मीनिंग हर एक इंसान ड्रॉ करता है तीन में से किसी एक चीज़ से। पहली चीज़, विक्टर फ्रैंकल साहब ने कहा कि पहली चीज़, एक इंसान ये सोचता है कि मेरे जाने के बाद भी मेरे काम लोगों को याद रहे। ऐसे लीडर्स, ऐसे आइकन्स जो समाज के लिए कुछ करके जाना चाहते हैं, चाहे एपीजे कलाम साहब जैसे लोग, जो कैसा कोई ऐसा हो सकता है, कई हजारों साल में एक ऐसा इंसान पैदा होता होगा, अटल बिहारी वाजपेयी साहब जैसे लोग, ई श्रीधरन साहब जैसे लोग। ई श्रीधरन साहब कौन है, जितने आप लोग इंजीनियरिंग वाले बताइएगा ई श्रीधरन साहब कौन है। वर्गीस कुरियन साहब जैसे लोग जो श्वेत क्रांति लेके आए। ऐसे बहुत सारे लोग जो सोसाइटी के लिए कुछ करके जाना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनके जाने के बाद उनका काम लोगों को याद रहे। दूसरी चीज, लोग अपने जिंदगी को मीनिंग देते हैं प्यार से, लव से। लोग सोचते हैं मैं अपने माँ के लिए, पिता के लिए, वाइफ के लिए, बच्चों के लिए, सोसाइटी के लिए, देश के लिए कुछ करना चाहता हूँ। लव, कभी कभी love, human spirit is so made that anything that ignites its dreams, its aspirations, impossibility vanishes. मेरी और आपकी स्पिरिट्स कुछ इस तरह से बनी है कि जब इंसान सोच लेता है कि मैं ये तो करके रहूंगा, तो दुनिया में असंभव शब्द खत्म हो जाता है। कुछ लोग दुनिया में ऐसे हैं जो इसी मीनिंग को ड्रॉ करते हैं फॉर दो with from those person whom they love. जैसे कि विक्टर फ्रैंकल साहब कहते थे, जब मेरे लिए ना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाता था, मैं यहां पे रह पाना जब मेरे लिए इम्पॉसिबल हो जाता था, तब मैं ये सोचता था कि मेरी वाइफ का जो प्यार है मेरे लिए, मैं उसके बारे में सोचता था। वर्क के लिए विक्टर फ्रैंकल साहब ने यह कहा, मैं ये सोचता था कि जब कभी भी मैं यहां से बाहर निकलूंगा तो मैं अपने आप को इमेजिन करता था कि मैं किसी यूनिवर्सिटी और कॉलेज में होऊंगा और वहां पे मैं लोगों को लड़ना बता रहा हूं कि मैं कैसे दो साल तक के इस नर्क से भी बदतर हालत से गुजरा और उसके बाद वहां सर्वाइव होकर निकला। इस दुनिया में कोई भी विपरीत से विपरीत परिस्थिति आपको खत्म नहीं कर सकते। You always have the power of choice. तीसरी चीज, हो सकता है कि इंसान के जीवन में शायद वर्क उसके पसंद का ना हो, शायद लव उसके लाइफ में ना हो, लेकिन हर एक के इंसान के जीवन में एक चीज़ तो तय है और वह है सफरिंग्स। कभी-कभी मैं और आप हम सोचते हैं कि भगवान मेरी ज़िंदगी में इतनी सफरिंग्स क्यों। विक्टर फ्रैंकल साहब ने कहा, जब मेरे लिए जीना असंभव हो जाता था, इम्पॉसिबल हो जाता था, हर एक पासिंग डे मेरे लिए इम्पॉसिबल हो जाता था, तो जो उन्होंने कहा वो ये है, उसका मीनिंग जो है कि मैं ये सोचा था I outgrow my sufferings, I outgrow my pain. इस किताब में जो मेनली विक्टर फ्रैंकल साहब ने कहा है वो ये है कि हम सब अलग-अलग इंसान, अलग-अलग लोग हो सकते हैं, हम सबकी ज़िंदगी में कुछ कम कुछ ज़्यादा हो सकता है, but believe me, each one of us we have fair share of happiness and sorrow, success and failure, love and sufferings. Although मैं और आप हम अलग-अलग इंडिविजुअल्स हैं, we are different people, indeed we are different people, but we have different problems. हो सकता है अलग-अलग मैग्नीट्यूड के प्रॉब्लम होंगे, बट हाँ, हम मेरे आपके हम सब के जीवन में प्रॉब्लम है। तो सिर्फ ये कंप्लेन करना कि भगवान मेरे साथ इतना अनफेयर क्यों, शायद ये सही नहीं होगा। दूसरी चीज़, चाहे आपके जीवन में सक्सेस के बारे में बात करें या हैप्पीनेस के बारे में बात करें, it is what you attract, it is some not something that you pursue, it is what you attract. क्योंकि इस दुनिया में लोग आपका कुछ भी ले ले, आपको इस दुनिया के देखने का नजरिया, आपका परसेप्शन, आपके बिलीफ्स नहीं ले सकते। मेन सर्च फॉर मीनिंग का जो सेंट्रल आइडिया है वो ये है, each one of us we must draw deeper meaning, deeper purpose to life. और तीन में से कोई भी एक चीज मैं आपसे पूछता हूं, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, आपका मेन सर्च फॉर मीनिंग क्या है? आपका डीपर लेवल पे एक बार सोच के देखिएगा। आप भगवान ना करे लेकिन आपको मुझको हम सबको इस दुनिया से जाना ही है। जब हम आज दुनिया में नहीं रहेंगे तो हम क्या चाहते हैं, किस तरह से हम याद रखे जाएं, क्या चीज़ हमारे बारे में बतानी चाहिए, वर्क, लव या सफरिंग्स। वो लड़ा और लड़ के जीता, sufferings, we outgrow our fear. मैं अपने डर से बड़ा बन जाऊंगा। कभी-कभी हम ये बोलते हैं ना, आप मुझे बताइएगा आपके हिसाब से मेन सर्च फॉर मीनिंग आपका क्या है? पर्सनल है, मुझे पता है। चौथी चीज जो इस किताब में लिखी है वो ये है जो मार्कस ऑरेलियस ने कई सालों पहले, कई हजारों सालों पहले कहा, और वो ये था कि जिंदगी में सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जिस भी सिचुएशन में आप हैं उसको दो पार्ट में डिवाइड कीजिए और ये सोचिए इनमें से कौन सी चीज़ें जो मेरे कंट्रोल के अंदर, जो कौन सी चीज़ें मेरे कंट्रोल के बियॉन्ड है। हर वो चीज़ जो मेरे कंट्रोल के अंदर है वहां पे मैं अपने एक्शन कंट्रोल करूंगा, और हर वो चीज़ जो मेरे कंट्रोल के बियॉन्ड है वहां मैं अपने रेस्पॉन्स को कंट्रोल करूंगा। इसी चीज़ को स्टीफन कवी साहब ने कहा, I am not the product of my circumstances, I am not the product of my situations, rather I am the product of my decisions, I am the product of my choices. इस किताब को जरूर पढ़िएगा, मेन सर्च फॉर मीनिंग। इसके साथ दो और किताबें जरूर, अगर आप इंटरव्यू में बोलने का सोच रहे होंगे, ऐसे ही पढ़ने का सोच रहे होंगे, जो आपको, मैं आपको इतना प्रॉमिस करता हूं कि एकदम सेलुलर, सेलुलॉइड लेवल पे आपको चेंज आएगा, वो है एटॉमिक हैबिट्स। अनबिलीवेबल बुक। मैंने हैबिट मेकिंग की बहुत सारी किताबें पढ़ी हैं, बट जेम्स क्लियर के atomic habit is probably one of the finest book I ever read.
It is not the motivation, people are motivated. It is the clarity that people lack the most. Motivated तो मैं और आप हम सब होते हैं। और साइमन सिनेक की किताब स्टार्ट विथ वाई मैं आपको ये भी रेकमेंड करता हूँ। ये सारी की सारी किताबें ज़रूर पढ़ के देखिएगा, specially men's search for meaning. हो सके तो एक से ज़्यादा बार पढ़िएगा, आपको कुछ नेक्स्ट लेवल फीलिंग आएगी, मैं आपको ये प्रॉमिस करता हूँ। Men's search for meaning, atomic habit and James Clear, James Clear के एटॉमिक हैबिट, विक्टर फ्रैंकल की men's search for meaning, James Clear के एटॉमिक हैबिट एंड, uh, इसके अलावा साइमन सिनेक की स्टार्ट्स विथ वाई, ये स्टार्ट विथ वाई, ये सारे के सारे ये तीनों किताबें ज़रूर पढ़िएगा। कुछ अनबिलीवेबल किताबें हैं जिसमें आपको बहुत मज़ा आएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी सेशंस मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं, आप सारे के सारे सेशंस देख रहे हैं, चाहे जो भी सेशन हो। ध्यान रखिएगा, वोकैब मस्ती का सेशन सिर्फ इसलिए मत देखिएगा कि चार सवाल बन जाए एग्जाम में। If you have a very good vocabulary it's always an edge. ना सिर्फ इसलिए क्योंकि आपका रिटर्न अच्छा जाएगा, बल्कि इसलिए you can be a much more expressive person. Vocab मस्ती में बहुत सारे इस तरह के वर्ड्स ले रहा हूं जो इंटरव्यू के लिए आपके इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल, आप बताना चाहते हैं you are person is extremely hard working, tenacious use कीजिए ना, इंडस्ट्रियस यूज कीजिए। Sir I am person is extremely skilled, dexterous use कीजिए। सपल मेंटल, आप मेंटल एजिलिटी के बारे में आप बात करें, वो सारे की सारी चीज़ें यूज़ कीजिए, राइट। इनडिफेटिगेबल, जो कभी ना थके। Sir I really want to be an indispensable person, indispensable को रिप्लेस ना किया जा सके। इस तरह के सेशन सभी लोग अनअकैडमी के ऐप जरूर इंस्टॉल कीजिएगा। 11 ए एम पे मैं एक सेशन लेता हूं जो ऑल इंडिया में सभी एस्पायरेंट्स के लिए, सभी स्टूडेंट्स के लिए फ्री होता है, जो चाहे वो अटेंड कर सकता है। इस सेशन को मैं बोलता हूँ फेस द फियर। इसमें उन टॉपिक्स में डिस्कशन करता हूँ जिससे आपको डर लगता है, चाहे जो भी हो, परम्यूटेशन, कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी, इसके अलावा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ज्योमेट्री अभी डिस्कशन कर रहा हूँ, लेकिन आप देख सकते हैं मैंने कॉन्फिडेंस वाले सेशन पर भी डिस्कशन किया था। आप जो भी टॉपिक पर चाहते हैं डिस्कशन करें, मुझे टेलीग्राम में भेज सकते हैं। मैंने ये सेशन लिया था कि GATE के रिजल्ट के बाद आप इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें, प्रोडक्टिविटी अपनी कैसे बढ़ाएं, वो लोग जो इंटरव्यू देने जाने वाले हों, चाहे GATE का इंटरव्यू चाहे कोई भी इंटरव्यू हो, जरूर इस सेशन को देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। इसी तरह से इस सेशन में इफेक्टिव कम्युनिकेशन के बारे में जब मैंने बताया था, तब मैंने लाइव करके तरीका बताया था, वो एल आई वी एक्रोनिम है, जरूर देखिएगा इस सेशन को। आप में से वो लोग जो पहली बार यहाँ पे आए होंगे, पहली बार मुझे देख रहे होंगे, यार ये रहे मेरे क्रेडेंशियल्स। आप लोगों को मैं एक प्रॉमिस जरूर कर देता हूँ, और वो ये है कि यूट्यूब में मेरे सेशंस आते रहेंगे, अनअकैडमी पे मेरे फ्री वीडियोस आते रहेंगे, लाइव क्लासेस ऑफ कोर्स। लेकिन इसके अलावा तीसरी चीज़ ये भी बता देता हूँ, आप में से वो लोग जिन्होंने सोच लिया होगा सर इस बार तो कुछ गजब टाइप का लड़ूंगा, one life live more, one life dare more, one life dream more. मैं उनको ये बोलूंगा कि यार देखो, हम सबके पास ना असमान बनने का समान अवसर होता है, तो टाइम वेस्ट मत करना, स्ट्रेट अवे ज्वाइन करना, आपकी मर्जी है ना। लेकिन अगर मैं आपने सोच लिया होगा तो फिर लेट मत करना, टाइम इज अ कमोडिटी। असमान बनने का हम सबको समान अवसर मिलता है। सर ये जो आप बोल रहे थे Subscription वाला कोर्स ये क्या होता है? देखिए, आपको ना बहुत रेयरली आपने सुना हो किसी एक प्लेटफॉर्म पे आपको एक से एक धुरंधर टीचर्स मिलेंगे। आप चाहे तो आरबीआर सर को देख लीजिए, अंकित सर को देख लीजिए, आपको साकेत सर मिलेंगे, सोनी सर मिलेंगे, ऐसे बहुत सारे बहुत बेहतरीन बेहतरीन टीचर्स मिलेंगे। आपको मैं ये प्रॉमिस करता हूँ, पढ़ना तो खैर एक बात है, आपको पढ़ाई से प्यार हो जाएगा। आज के इस टाइम पे जहाँ पे ऑथेंटिसिटी, क्रेडिबिलिटी, आज के इस टाइम पे जहाँ पे इन्फॉर्मेशन तो बहुत है लेकिन क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन कम है। आपको पहली बात तो है कि पढ़ाई से प्यार हो जाएगा, दूसरा जो भी इन्फॉर्मेशन आप एक्सेस करेंगे वो एकदम क्रेडिबल होगी, तीसरा the content is high class content. Test series आप देखें आपको मजा आ जाएगा। मेरा जो सेशन चलता है प्लस का, वो GATE 22 23 स्टूडेंट्स के लिए है। इसमें मैं एक हफ्ते में 4 लाइव क्लास लेता हूँ, एक डाउट क्लियरिंग सेशन होता है और एक वीकली टेस्ट होता है। ध्यान रखिएगा, जो अभी सब्सक्राइब कर रहे होंगे उनको क्रैश कोर्स के लिए और कुछ करने की जरूरत नहीं, क्रैश कोर्स भी उसमें इंक्लूडेड है बाद में। एंड सिमिलरली ये सारा का सारा सेशन ये बाइलिंगुअल होता है। आप में से वो बच्चे जितने लोग सोच रहे होंगे कि कुछ गजब की तैयारी करना है, मैं रेकमेंड करूंगा आइकॉनिक Subscription, इसलिए because मैं वन टू वन मस्त मेंटोरशिप मिलेगी आपको। आप चाहें तो आप प्लस का Subscription लीजिए, आइकॉनिक जो Subscription लेना लीजिएगा, 12 महीने, 18 महीने और 24 महीने में से कोई सा भी ले सकते हैं। ये अमाउंट पे करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे एक Referral Code यूज कीजिएगा ST26 to avail the maximum benefit. आप में से वो लोग जो फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर के हों उनको तो मैं रेकमेंड करता हूँ कि 24 महीने का Subscription लीजिएगा, ये अमाउंट मत पे कीजिएगा। यहाँ पे ST26 ये लिखिएगा। आप में से वो सभी के सभी बच्चे जो उनको ये डाउट होगा कि सर आपने बताया कि यूट्यूब में आपके वीडियो आते हैं, यस, अनअकैडमी में आपके फ्री और पेड दोनों आते हैं ना सर, हाँ। आप ना अनअकैडमी में जाना और ये आप लोग फॉलो कर लेना, तो मेरा जो भी सेशन होता है वो बहुत सारे टॉपिक पे लेता हूँ ना, वर्सेटाइल टॉपिक्स पे, आपको पता चल जाएगा, हर बार नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप जो भी मैं अनअकैडमी के फ्री सेशंस लूँगा और यूट्यूब में सेशन लूँगा, उसके नोट्स AptiXpress में और Saurabh Sir ऑफिशियल इन दो जगह पे होंगे। आपने देखा होगा हम लोग हंड्रेड के के बहुत करीब हैं, तो मेक श्योर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम लोग हंड्रेड के एक अच्छा नंबर है वो हम अचीव कर पाएँ। देखिए आप में से वो सभी लोग जो पहली बार आ रहे होंगे या फिर उनको ढूंढने में मुझे डिफिकल्टी होगी, तो यहाँ पे अनअकैडमी के ऐप में जाइएगा, वेबसाइट में जाइएगा, GATE EAC में जाइएगा, यहाँ देखूंगा मैं 1 मिलियन हुआ है, ठीक है, ठीक ठाक नंबर है। मैं ये बोलता हूँ पर 100 मिलियन करना है। यार मेरा ड्रीम है यार कि मैं आप हम सब मिलके एक ना गजब का रेवोल्यूशन लेके आए इंडिया में एजुकेशन का। रेवोल्यूशन का मतलब भी क्लियर करता हूँ, When the vision is clear, the price is easy to pay. Price मतलब एफर्ट, तो फिर मैं आपसे एफर्ट डिमांड करूंगा ना। और वो ऐसा विजन है कि एक स्टूडेंट के मन से ये चीज़ हट जानी चाहिए कि कोई इम्पॉसिबल नाम की भी कोई चीज़ होती है, there is no need for this. एक स्टूडेंट ये बोल दे कि I am powerful beyond measures, तब तो मजा आएगा यार, राइट। आप इसके नीचे आइएगा सर, अच्छा आप जहाँ भी पढ़ते होंगे ध्यान रखिएगा ये फॉलो करना है। आप अगर मेरे से पढ़ने में मजा आता है तो चिट्ठी लिखना है। ST26 से नोट करके रखिएगा, कहाँ यूज़ करना आपको बताता हूँ। ये इसको सी ऑल कीजिएगा तो ये खुल जाएगा। ये मेरे सारे के सारे फ्री सेशंस हैं, हर एक वीडियो आप मस्त आराम से देख सकते हो, बेनिफिट अवेल कर सकते हैं जितना भी। इसमें ज्योमेट्री भी है, क्वांट भी है, वर्बल भी है, वोकैबुलरी है, क्रिटिकल रीजनिंग है, बहुत सारे क्वेश्चन। कॉन्फिडेंट कैसे में होते हैं, कॉन्फिडेंस के ऊपर है, स्ट्रैटेजी मेकिंग है, 15 आउट ऑफ 15 मार्क्स कैसे लाना GATE में, बहुत सारे सब पे आपको दिख जाएगा। सर जैसे लास्ट सेशन आपने ये लिया ना, क्लिक करके देख लो, अभी क्लिक कर लो, उसमें क्या है, we are powerful beyond measures, आप देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ मतलब जो मैं बोर्ड पे लिखूंगा आप हर चीज़ डाउनलोड कर सकते हैं।
यहाँ पे आपको मैं दिख रहा हूँ ये वो लाइव सेशन था जो आप बाद में भी देख सकते हैं रिकॉर्डेड, कोई दिक्कत नहीं इसमें। और सर जो आप ये देख सकते हैं आप अब्राहम लिंकन साहब के बारे में काफ़ी सारा इसमें डिस्कशन किया था मैंने। इसके अलावा जो मेरा पेड कोर्स है, तैयार हो जाइए मस्ट टाइप से अप्रैल सेकेंड वीक में इसका सेकंड पार्ट आ रहा है। तो जिसने सोचा होगा कि मुझे अभी तैयारी करनी, वो मेरे हिसाब से अभी बेस्ट टाइम है ज्वाइन करने का। इसमें आपको classes, doubt clearing session, test series सब कुछ इंक्लूडेड है, एक भी चीज़ अपने को मिस नहीं करना है, राइट। तो ये था हमारा आज का सेशन। तीन किताबें मैंने आपको सेशन में रेकमेंड किया है, विक्टर फ्रैंकल की men's search for meaning, James Clear की atomic habit and Simon Sinek के स्टार्ट विथ वाई। जरूर पढ़िएगा और इंटरव्यू में जरूर बताइएगा। मिलते हैं next time, bye bye everybody, take care, जय हिंद।